प्लीज सुब्सक्राइब आर चैनल क्वेस्ट इंडिया और प्रेस बेल आइकन फॉर ओल नोटिफिकेशन क्वेस्ट इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ डोक्टर दल्बीर सिंग और अब हम हाजर हुए हैं हरियाना का जिक्के पार्ट टू लेके दोस्तों पहले पार्ट में हमने किये थे 35 क्वेस्ट और सेकेंड पार्ट में भी हम लेके आए 35 क्वेस्ट उमीद है कि आपको पहला पार्ट पसंद आया होगा इसके साथ हम दूसरा पार्ट शुरू कर लेते हैं बगएर किसी भी परकार कर टाइम खराब करते हुए दोस्तों आपको यहाँ पे एक सला देना चाहता हूँ कि हमने थमनेल के उपर जैसे लगा रखाया कि हरियाना के कितने जिले हैं उनके नाम, उनकी बावंडरी, उनकी लोकेशन यहाँ पे है तो आप इसको भी जरूर एक बार देख ले चलिए चलते हैं किस्टन की तरफ और सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि हमारा हरियाना जी के पार्ट जिसमें हमने पॉलिटी को ज़्यदा प्रैफर किया परन्तों इसमें पॉपलेशन का भी डेटा आपको यहाँ पे मिलेगा तो चलिए दोस्तों अब हम चल पड़ते हैं किस्टन की तरफ तो हम करते हैं बात पहले किस्टन की हरियाना विदान मंडल में कितने सदन है और यह आपको साइद पता होगा कि हरियाना विदान मंडल में एक ही सदन है परन्तों इसके साथ में एक चीज और 6 राजे होते थे परंतु जैसे ही तेलंगाना आंधरा परदेश से अलग हुआ है तो ये टोटल हो गए हैं अब 7 उनके मैं फटाब आपको नाम गिना देता हूँ पहला है करनाट का दूसरा उतर परदेश तीसरा है माराश्टरा चोथा है बिहार और जमू और कस्मीर आंधर 2014 में जब election हुआ था तो उनमें किस की कितने सीटे आई मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले बात कर लेते हैं बीजेपी की बीजेपी को यहां पे सीटे मिली थी 47 फिर बात करते हैं इनेलो की इनेलो को यहां पे सीट मिली थी 19 कॉंग्रेस की बात करें तो 15 और एक और प आई थी उसके सपुत्तर सरीकुल दूइब विसनोई उनको सीटे आई थी दो अगले किस्टन की तरफ चलते हैं यह कि हरियाना में लोग सो वाके कितने सदस्टे चुने जाते हैं आपको पता होना चाहिए कि यह टोटल है हमारे पास 10 परंतो इनके नाम क्या-क्या है मैं आ सवनी कुमार अगले क्यूशन की तरफ चलते हैं वो कि हरियाना परदेश से राजय पाल हरियाना परदेश से राजय सबाके लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं इसका आंसर है पांच और यह पांच के विनाम आपको याद होने चाहिए यह कई बार पूछ लिया जाते हैं तो उनके नाम में फटा फटा आपको बता देता हूं वो है विरेंदर चोदरी देवेंदर पाल वाट्स जिसको डीपी वाट्स भी कहते हैं रामकुमार कस्यप सेलजा और सुभास चंदर अगला क्यूशन हरियाना के पर्थम राजय पाल का नाम क्या था इसका नाम था दो दरफ जलते हैं ये कि हरियाना के पर्थम मुख्यमंतरी का नाम क्या था पंडग भगवद द्याल सर्मा इसके साथ में आपको मैं एक चीज और बतादू कि सबसे ज़्यादा कारियकाल किस सीम का रहा है और सबसे ज़्यादा कारियकाल की बात करे तो ये रहा है चोदरी बं हरियाना का पर्थम एड़ोकेट जनल था आनदबावू-सारूप परन्तू आज के दिन कौन सा है ये बहुत important question है और आज के दिन है बल दे और आज महाजन हरियाना का पर्थम हरियाना का एड़ोकेट जनल अगले question के बात करते हैं वह कि हरियाना में मंदलों की संख्या कित तो अगला question हमारा OCC related है, तो देख लेते हैं, हरियाना के मंडलों के नाम बताइए, और इसका answer है, अमबाला, हिसार, करनाल, रोतग, गुरूग्राम, यह सब आप उनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, और परीदाबाद, यह से हमारे मंडलों की सन क्या है, बता होना चाहिए, कि टोटल जिले कितने हैं, 22 जिले हैं हरियाना के अंदर, मैंने बताया था, आपको की थमनेल के उपर भी आप इसका देख लीजिए, और देखने के बाद आपको उनके नाम याद उने चाहिए, उनके पैचान भी होने चाहिए, तब ज्यादा बेतर होता है, फिर भी एक बार दुबारा से जाके आप थमनेल पे इसको देख सकते हैं, अगले क्योशन के तरफ चलते हैं, अगला क्योशन है हमारा, जिसको अभी स्क्रीन पे हम हजर करते हैं, वो कि हरियाना प्रदेश का सबसे अंतिम जिला कौन सा था, कौन सा है, इसका नाम है चर्खी दादरी, और आपको मैं एक बात और बता दू, जब हरियाना बना था, उस में पे टोटल जिले कितने थे, वो थे साथ, और एक बात और बता दू कि, साथवाँ जो जिला था, इस में पे वो था जीन, तो कोई बार इस प्रकार का क्यूशन पूछ लिया जाता है, नेक्स क्यूशन है, हरियाना प्रदेश में कुल कितनी तैसील है, इसका आंसर है, 93, अगला क्यूशन है, हरियाना प्रदेश में कुल कितनी उप तैसील है और इसका अंसर है 50 next question हरियाना राजे में कुल कितने ब्लोक है हरियाना राजे में ब्लोक के सिंख्या है 140 परन्तु यहाँ पर एक चीज मुझे और ध्यान में आती है और मैं आपको बताना चाहता हूँ हरियाना में के अंदर ब्लोक है 140 परन्तु हरियाना के अंदर सिटीज कितने है यह है 154 टोटल है 154 next question हरियाना राजे में कुल गाउं के सिंख्या कितनी है और correct answer is 6841 गाउं है हरियाना में मैं आपको एक चीज और बता देता हूँ यहाँ पर कि टोटल गाउं इतने है परन्तु हरियाना के अंदर पंच्यात कि संख्या है वो है 612 आप इससे क्या समझें कई सारे गाउं ऐसे हैं कि जहां पर पंच्यात नहीं है यानि बड़े गाउं की पंच्यात ओर रूल करती है छोटे गाउं को इसलिए यहाँ पर पंच्यात कि संख्या कम है परन्तु एक बात और आपको याद रखनी होगी हरियाना के अंदर कई गाउं ऐसे हैं जहां पर दो पंच्यात भी हैं और तीन पंच्यात भी हैं बहुत बड़े गाउं और यहाँ पे आपको ये भी याद होना चाहिए कि हरियाना का सबसे बड़ा गाउं कौन सा है हिसार के इंदर ससा जो गाउं है वो हरियाना का सबसे बड़ा गाउं है Next question हरियाना के किस रज़े से असो कस्तंब प्राप्त हुआ था बहुत important question है और यह है टोपरा अमबाला से इसके बारे मैं आपको बताओं तो यह उनार नगर रोड़ पे है यहां से असोकस्तम प्राप्त किया गया था और फिरोजसा कोटला के अंदर जो असोकस्तम आज विदमान है यहां पे रखा हुआ है वो यहीं से लेके जाया गया है और इसको लेके गए थे फिरोजसा तुकलक next question देखते हैं वो के हरियाना के टोपरा से मिले सोकस्तम से कितने अबिलेक मिलते हैं answer is फिरोजसा क Cameras next question देखते हैं हरस कालें तामर मुद्राएं हरियाना के किस सहर से मिलती हैं हरस कालें तामर मुद्राएं मिलती हैं सोनी पत से तो अगले क्योशन की तरफ बढ़ते हैं क्योशन नमबर है 19 National Dairy Research Institute कहां परस्ती थे इसको short form में हम NDRI भी बोलते हैं और यह located है हमारा करणाल के अंदर मैं आपको कुछ और चीज़े बता दिना चाहता हूं NDRI के बारे में NDRI सबसे पहले 1923 में स्तापित किया गया था बैंगलोर में जिसका नाम उस में पे था Imperial Institute of Animal Husbandry जो 1936 में आते आते इसका नाम बदल दिया गया तब इसका नाम बना दिया गया NDRI NDRI की फुल फॉर्म National Dairy Research Institute 1925 में इसका headquarters shift कर दिया गया और यह कर दिया गया करणाल में उसमें के बाद यह करणाल में है अगले question की तरफ चलते हैं वो है एसिया का सबसे बड़ा animal form का परस्तित है और इसका correct answer है हरियाना का हिसार में अब हिसार की बात करें तो हिसार बहुत ही famous है सबसे पहले कारण है इसका famous होने का यह है कि यहां पे जिंदल होस्पिटल है जिंदल स्टील बहुत बड़ी industry भी यहां पे located है इसके अलावा मैं आपको एक चीज और बता देदाना चाहता हूँ वो है कि फिरोजसा तुगलक ने इस सेर को बसाया था 1314AD में फिरोजसा तुगलक ने फतेहाबाद में बसाया था जो उसके पूतर थे फतेहाबाद या फतेगड कहले कि उसके बेटे का नाम था फतेह खान जिसके कारण वो फैरमाशा था अगला क्योशन की तरफ जलते हैं वो क्योशन है हमारा जनसिंख्या की दरिस्टी से हरियाना का भारत में कौन सा स्थान है जनसिंख्या की दरिस्टी से देखा जाए तो भारत में हर्याना का स्थान है अठार वाँ प्रन्तो आपको कुछ चीज़े और याद रखने चाहिए यहाँ पे वो याद रखने चाहिए कि पहला स्थान किसका है पहला स्थान है यूपी का दूसरा स्थान मारास्ट्रा का तीसरा स्थान बिहार का चोथा स्थान वेस्ट बंगोल का और सबसे कम जनिसंख्यावाला राज्या कुन सा है? ये दिये क्योशना आता है तो आपको बताना है सिकिम. नेक्स्ट क्योशन की तरफ चलते हैं. वो हमारा 2011 के नुसार हरियाना की जनिसंख्या कुल कितनी थी? ये सपसाकड़ा है, 2 क्रोड, 53,51,422 व्यक्ति थे. ये सबसे कम जनिसंख्यावाला जिले की बात करें तो वो है पंचकुला. अब पंचकुला को बता देता हूँ, पंचकुला प्लैन सिटी है. पंचकुला का नाम पंचकुला क्यों है? ऐसा मना जाता है कि पंच से है फाई और आगे है कैनाल, यानि पंचकुला पांच, नहरो का सहर. इसलिए इसको पंचकुला का नाम दिया जाता है. तो हमार अगला क्यूशन है हरियाना का सबसे अधिक जनसिंग के विर्दी वाला जिला कौन सा है और ये इस जिले की बात करें तो ये है गुरू ग्राम और गुरू ग्राम के बारे में मापको कुछ चीज़े बता देता हूँ गुरू ग्राम क्या है इसको ये मना जाता है कि ये एक गाउन था गुरू दुरोनाचारिय का मापारत कालेन गुरू दुरोनाचारिय की बात मैं कर रहा हूँ City of Scraper ये बहुत बहुत उंची बिल्डियां यहां बिल्डिंगे यहां पे हैं जैसे DLF की बात करें मारूती यहां पे हों जो इंडिया के अंदर लगए 52% अपनी कारे बेच देती है इसके लावा NSG कमांडो यहां पे हैं NSG कमांडो के बात करें तुझ मानेशर में इसका सेंटर है पहला सेंटर मानेशर में अब तो यह हर जगह पे है फिर बात करते हैं कि एनेस जी कियों को नहीं पता तो मैं बता देता हूं कि ताज होटल पे जब हमला हुआ था बंबई के इंदर जब हमला हुआ था कन आतक वादियों के दुआरा उसमें पर एनेस जी ने यहां पर अपना बहुत बड़ा रोल निमबाया था और इसके साथ मैं आपको बढ़ा दू कि जज़र के अंदर लार्जस्ट बस स्टेशन है लगबाग 38 एकर अपनी जगह कोई लिये हुए है अगले क्यूस्टन की बात कर लेते हैं वो है हरियाना का जनसिन क्या गंताओ कितना है हरियाना का जनसिन क्या गंताओ है पांसो ती और दूसरा होता है distribution of the population दोनों में difference होता है density होता है कि एक वरक किलोमेटर के अंदर average लोग कितने रहते हैं एक वरक किलोमेटर के अंदर distribution में यह होता है कि concentration of the population कहा है उदान के तौरपे में बताऊं हम बात कर लेते हैं गुरू ग्राम की गुरू ग्राम सहर को देखे उस के अंदर आने वाली जो जमीन है उसको देखे दोनों में फरक हो जाएगा सहर के अंदर population concentration ज्यादा है पर के तो में थोड़ा न रहते हैं लोग इसलिए population density और distribution में थोड़ा फरक होता है आपको यह समझना होगा अगला किसन है हरियाना का लिंगान उपात कितना है हरियाना के अंदर पूरे देश में यह lowest है सबसे कम sex ratio हरियाना में यह है मैं यूटेज की बाद नहीं कर रहा हूं यह आपे states की बाद कर रहा हूं और state के हिसाब से देखा जाए तो हरियाना lowest है next question पे चलते हैं वो किर हरियाना का सबसे ज़्यादा लिंगान उपात वाला जिला कोन सा है यह भी ज़रूरी मेवाद और मेवाद के अंदर मैं आपको पता दो कि मेवाद के अंदर कितना है भई जन सिंग क्या लिंगान उपात सेक्स रेशो कितना है तो यह है 907 महिलाएं परती हजार पुरस अगला केशन है हरियाना का सबसे कम लिंगान उपात वाला जिला कोन सा है और यह गुरूगराम और सोनिपत दोनों को मिला के मैं सोनिपत की बात आपको बता देता हूँ कि सोनिपत जैसे हम पहले भी इसकी बात कर चुके हैं सोनिपत का पुराना नाम था सरण परस्ता पांड़ों ने इसका नाम दिया था और ये बताया जाता है इंदर परस रोंपरस पांडो परस तीन सहर बसाए गए थे वैसे टोटल पांच बसाए थे परंतु अब मुझे तीन ही जाना है तो मैं इसके बाद मैं जो सोनिपत जिला बना था बाई दिसंबर 1922 को बना था खंडा विलेज के अंदर यहां पे सो से ज्यादा बठे हैं और आपको इसके लावा मैं बताओं तो एटलस साइकल की फैक्टरी यहां पे हैं बहुत सारे एजुकेशनल इंस्टिटूट हैं जैसे गौर्मेंट ओन करती है राजय हुगा दिएजुकेशनल सीटी जो कुंडली में है और आयाइटी सौनिपत भी है जो दिली नौर्थ केंपस का अक्स्टेंशन है इसके अलावा छोटोराम यूरिस्टी यहां पे है ओपी जिंदल यूरिस्टी यहां पे है बगत फूल सिंग महिला यूरिस्टी जो नौर्थ इंडिया की यूरिस्टी यहां पे है तो नौर्थ इंडिया में एक ही महिला य जिला कौन सा है गुरू गराम और यह कितना है यहां पर यह जिदिश की बात करें कि हरियाना के गुरू गराम में साकसरता कितनी है 84.69% पता नहीं कैसे लिख रहा है मेरा पैन अगला क्रिशन हरियाना का नियुंतम साकसरता वाला जिला कौन सा है हरियाना का नियुंतम साकसरत वाला जिला है मिवाद मिवाद के बारे में हम बहुत सारी बात पहले भी कर चुके परन तुम आपको यहां बता दिए है फिप्टी फोर पॉइंट जीरू आठ परसेंट अगले किस्टिन की तरफ चलते हैं वह कि हरियाना का राज क्या पसू कौन सा है नील गाई और यह थे दोस्तों हमारे 35 क्यूस जो हमने इसे नेक्स्ट पार्ट टू में किये हैं उमीद है कि आपको यह पसंद आएंगे और पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलियेगा धन्यवाद